नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मनीष। स्वागत है आप सभी का Creed Investor पे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम चार ऐसे ब्लू चिप स्टॉक्स के बारे में बात करेंगे जो कि मोस्ट अंडरवैल्यूड के कैटेगरी में आते हैं और वो अंडरवैल्यूड के कैटेगरी में क्यों आते हैं और हमें अपने पोर्टफोलियो में इन ब्लू चिप स्टॉक्स को क्यों रखने चाहिए, इस पर पहले छोटा सा डिस्कशन कर लेते हैं। दोस्तों, अगर आप शॉर्ट टर्म्स में हाई रिटर्न्स देने वाले स्टॉक्स की तलाश कर रहे हैं तो आप मिड कैप या स्मॉल कैप के स्टॉक्स में इन्वेस्ट कर सकते हैं, क्योंकि शॉर्ट टर्म्स में मिड कैप और small cap stocks large cap की तुलना में तेज़ी से एक्ट करते हैं। लेकिन साथ साथ हमें इस बात की भी ध्यान देनी चाहिए कि मिड कैप और स्मॉल कैप स्टॉक्स तेज़ी से एक्ट करने की वजह से लार्ज कैप की तुलना में ज़्यादा वोलाटाइल होते हैं। अगर इन स्टॉक्स में अपसाइड की रैली आती है तो एक से दो महीने में 30 टू 40 परसेंट का रिटर्न दे देते हैं, पर वहीं डाउन साइड की रैली आती है तो एक एक महीने के अंदर 30 टू 40 परसेंट की करेक्शन भी हो जाती है। तो अब सवाल आता है कि हमें अपने पोर्टफोलियो को बैलेंस कैसे करें। तो एज ए स्मार्ट इन्वेस्टर आपको अपने पोर्टफोलियो को असेट एलोकेशन के रूप में बैलेंस्ड करने चाहिए, क्योंकि जब मार्केट में डाउनफॉल आएगी तो आपके पोर्टफोलियो को सुरक्षित रखेगी। इवन इस समय तो अपना इंडियन Stock Market में डाउनफॉल या कंसोलिडेट होते हुए देखने को मिल रही है। तो इन्हीं चीज़ों को ध्यान में रखते हुए आपको ब्लू चिप कंपनियों के शेयर में निवेश करने चाहिए, क्योंकि ब्लू चिप कंपनियां लार्ज मार्केट कैपिटलाइजेशन और हाई रेपुटेशन के साथ फंडामेंटली काफ़ी स्ट्रांग होते हैं। और एक कंज्यूमर या इन्वेस्टर के नज़रिए से देखें तो आप इन कंपनियों के बारे में हमेशा से जानते हैं। आप जानते हैं कि मार्केट में उनकी लॉन्ग प्रेजेंस के कारण वो किन किन प्रोडक्ट्स की उत्पादन करते हैं। और यह मोस्ट अंडरवैल्यूड इसलिए है कि उनके प्राइस टू अर्निंग रेशियो यानी पीई रेशियो और price to book value PB ratio दोनों अपने इंट्रिंसिक वैल्यू से काफ़ी नीचे पे ट्रेड कर रहा है। और वीडियो के लास्ट में हम जानेंगे कि मेरा क्या ओपिनियन है इन मोस्ट अंडरवैल्यूड स्टॉक्स को लेके। तो चलिए उन स्टॉक्स के बिजनेस और फंडामेंटल्स को जान लेते हैं। हमारे लिस्ट में पहला कंपनी है टाटा स्टील। यह company India based steel manufacturing company है। कंपनी स्टील के बिजनेस में मेकिंग से लेकर फिनिशिंग तक के ऑपरेशन में एंगेज है। टाटा स्टील को इंडिया में 1907 में एशिया की पहली इंटीग्रेटेड प्राइवेट स्टील कंपनी के रूप में स्थापित किया गया था, जो कि आज की डेट में ग्लोबल मार्केट में ग्लोबल स्टील कंपनियों में से एक है। कंपनी के प्रोडक्ट्स में coated coil and sheets, precision tube, tyre bead wire, spring wire, galvanised iron, agricultural and garden tools जैसी चीज़ें शामिल हैं। साथ साथ कंपनी के इन प्रोडक्ट्स को agriculture, automotive, steel, construction, energy and power, engineering जैसे सेक्टर्स में यूज किया जाता है।
और कंपनी के इन प्रोडक्ट्स को Tata Astrum, Tata bearing, Tata ferro alloy, Tata pipes, Tata precision जैसे ब्रांड के तहत अपने मैन्युफैक्चर्ड प्रोडक्ट्स को सेल करता है। बात करें इंडियन गवर्नमेंट की तो सरकार भी इंफ्रास्ट्रक्चर पे जोर दे रही है और इस प्रकार से इस सेगमेंट में डोमेस्टिक मांग भी बढ़ रही है। वहीं बात करें कंपनी के शेयर मोस्ट अंडरवैल्यूड क्यों है तो कंपनी के शेयर ट्रेलिंग 12 मंथ से इसके प्राइस टू अर्निंग मात्र 5.4 गुना और बुक वैल्यू 1.4 गुना पर ट्रेड कर रहा है। फिलहाल कंपनी अपने प्रोडक्ट्स को 50 अलग अलग देशों में एक्सपोर्ट करता है। वहीं बात करें कंपनी के फंडामेंटल्स की तो यह बेसिकली यह एक लार्ज कैप कंपनी है। इसका मार्केट कैप 1,54,019 करोड़ है। कंपनी का रिटर्न ऑन इक्विटी 10.8% है and return on capital employed 12.6% है। इंडस्ट्री पी 6.03 है एंड स्टॉक पी 4.11 है। कंपनी के ऊपर 78,163 करोड़ का डेट बर्डन है, जो कि यहाँ पे एक मेजर कंसर्न है। पर आप थोड़ा सा इन्वेस्टिगेट करेंगे तो आप पाएंगे कि कंपनी ने मार्च 2020 के क्वार्टर से डेट को बहुत हद तक रिड्यूस किया है। वहीं कंपनी के पास 37,793 करोड़ का फ्री कैश फ्लो है। कंपनी का डिविडेंड यील्ड 1.97% है। कंपनी ने पिछले पाँच सालों में 23.8% का रिटर्न्स दिया है, वहीं एक साल में 28.3% का रिटर्न्स दिया है। कंपनी में प्रोमोटर्स की होल्डिंग 33.9% है। और इसके बाद हमारे लिस्ट में सेकंड कंपनी है ONGC, oil and natural gas corporation. तो बेसिकली यह company crude oil, natural gas और वैल्यू एडेड प्रोडक्ट्स की एक्सप्लोरेशन, डेवलपमेंट और प्रोडक्शन के सेगमेंट में काम करती है। दोस्तों, दुनिया का कोई भी एनालिस्ट यह अनुमान नहीं लगा सकता था कि इस साल क्रूड ऑयल 130 यूएस डॉलर पर बैरल तक पहुंच जाएगा। यह इसलिए हुआ कि रसिया यूक्रेन वॉर के कारण, जिसने ग्लोबल सप्लाई चेन को डिस्टर्ब कर दिया है, जिससे जो कंपनियां ऑयल या गैस पंप कर रही है उसके भी प्राइस में वृद्धि देखने को मिला। और एक निवेशक के रूप में यदि आप इस सेगमेंट के गुड क्वालिटी वाले स्टॉक्स में आप इन्वेस्ट किए हो तो आप डेफिनेटली इसे होल्ड कर सकते हैं। चलिए अभी कंपनी को और थोड़ा जान लेते हैं। यह कंपनी इंडिया के टोटल क्रूड ऑयल का 73% और देश में 79% नेचुरल गैस का उत्पादन करता है। इस कंपनी के सब्सिडियरी कंपनी ONGC विदेश से 15 अलग-अलग देशों में अपने प्रोजेक्ट्स को रन कर रही है। वहीं फाइनेंशियल ईयर 2021 में ONGC ने 30 मैट्रिक टन ऑयल इक्विवेलेंट ऑयल और नेचुरल गैस का उत्पादन किया था। और बात करें कंपनी क्यों मोस्ट अंडर वैल्यूड है, तो कंपनी का शेयर ट्रेलिंग 12 मंथ से स्टॉक का पीई 5.7 है और प्राइस टू बुक अराउंड 0.9 है, जो कि अपने इंडस्ट्री से 8.6 और इंडस्ट्री पीवी 5.1 से काफ़ी नीचे पे ट्रेड कर रहा है। वहीं बात करें कंपनी के फंडामेंटल्स की, तो यह एक लार्ज कैप कंपनी है। इसका market cap two lakh seven thousand two hundred sixty crore है। स्टॉक पी 4.83 है, वहीं इंडस्ट्री पी 21.9 है, जिससे हम ये कंक्लूड कर सकते हैं कि यह स्टॉक अपने इंडस्ट्री पी के मुकाबले काफ़ी सस्ते पे मिल रहा है। कंपनी का रिटर्न ऑन इक्विटी 7.39% है and return on capital employed 9.95% है। कंपनी का डिविडेंड यील्ड जो कि बहुत अच्छा देखने को मिल रहा है, जो कि 4.41% है। कंपनी के ऊपर डेट बर्डन 1,22,592 करोड़ का है। वहीं कंपनी के पास मात्र 15,147 करोड़ का फ्री कैश फ्लो है। कंपनी ने पिछले पाँच सालों में माइनस टू पॉइंट फोर फोर परसेंट का रिटर्न्स दिया है। वहीं एक साल में 58.7% का रिटर्न्स और इस साल की शुरुआत से अभी तक 14% का रिटर्न्स दे चुका है। और कंपनी के कंपनी में प्रोमोटर्स की होल्डिंग 58.9% है। तो चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट कंपनी की। तो लेकिन उससे पहले आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट रहेगा कि ऐसे क्वालिटी Content बनाने के लिए हमें मेहनत बहुत लगता है और उस मेहनत के बदले आप मुझे अप्रिसिएट करना चाहते हैं तो वीडियो को एक लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। कंपनी का नाम है इन्फो एज इंडिया लिमिटेड। कंपनी की शुरुआत 1995 में हुई थी और कंपनी के बिजनेस की बात करें तो ये इंटरनेट बेस्ड कंपनी है जो वेरियस वेब पोर्टल्स और मोबाइल एप्लीकेशन के माध्यम से इंटरनेट बेस्ड सर्विस को ऑपरेट करता है। और कंपनी के बिजनेस सेगमेंट में recruitment solution and real estate 99 acres भी शामिल हैं। और ऑनलाइन रिक्रूटमेंट सॉल्यूशन की बात करें तो ये कंपनी नौकरी डॉट कॉम को ऑपरेट करता है एंड ऑनलाइन रियल एस्टेट में 99 एकर्स डॉट कॉम और ऑनलाइन मैट्रोमोनियल में जीवन साथी डॉट कॉम जैसे ब्रांड्स को ऑपरेट करता है। और साथ साथ एजुकेशन सर्विस में शिक्षा डॉट कॉम को भी ऑपरेट करता है। वहीं बात करें कंपनी क्यों मोस्ट अंडर वैल्यूड के कैटेगरी में आता है, तो इस कंपनी के share price to earning ratio के मामले में अपने इंडस्ट्री पी से 8 गुना नीचे पर ट्रेड कर रहा है। और इस कंपनी के फंडामेंटल एनालिसिस देखें तो यह एक लार्ज कैप कंपनी है। इसका मार्केट कैप 60,162 करोड़ का है। इसका इंडस्ट्री पी 49.2 है एंड स्टॉक पी मात्र 6.07 है, इसलिए हमने इसे अंडर वैल्यूड के कैटेगरी में कंसीडर किया है।
कंपनी का रिटर्न ऑन इक्विटीज 3.06% है and return on capital employed 3.67% है। कंपनी के ऊपर 55.9 करोड़ का डेट है और इसके कंपैरिजन में कंपनी के पास 268 करोड़ का फ्री कैश फ्लो है, जिससे कंपनी पूरी तरह से डेट फ्री कंपनी बन जाता है। कंपनी ने पिछले पाँच सालों में 39.9% का रिटर्न्स दिया है, वहीं एक साल में नेगेटिव रिटर्न्स दिया है जो कि माइनस टेन पॉइंट एट परसेंट है। कंपनी में प्रोमोटर्स की होल्डिंग 38.2% है। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट एंड लास्ट कंपनी है हमारा गेल इंडिया लिमिटेड। कंपनी की शुरुआत 1984 में हुई थी, जो कि बेसिकली यह गवर्नमेंट अंडरटेकिंग कंपनी है जो नेचुरल गैस के प्रोसेसिंग और डिस्ट्रीब्यूशन के सेगमेंट में काम करती है और कंपनी इस सेगमेंट में transmission services, natural gas marketing, petrochemicals, LPG और लिक्विड हाइड्रोकार्बन जैसे सेगमेंट में शामिल हैं। इसके अलावा कंपनी पावर जनरेशन के सेगमेंट में भी काम करती है। फ्यूचर में कंपनी के मैनेजमेंट का फोकस रिन्यूएबल एनर्जी के बूम को देखते हुए रिन्यूएबल एनर्जी के सेक्टर में अपनी उपस्थिति को विस्तार करने पर भी फोकस है। वहीं बात करें कि कंपनी क्यों मोस्ट अंडरवैल्यूड के कैटेगरी में आता है, तो इसका इंडस्ट्री पी 11.8 है और वहीं इसका स्टॉक पी मात्र 6.18 है। बेसिकली यह लार्ज कैप कंपनी है। इसका मार्केट कैप 70,158 करोड़ है। कंपनी का रिटर्न ऑन इक्विटी 12% है and return on capital employed 13.5% है। कंपनी के ऊपर 7608 करोड़ का डेट बर्डन है और साथ साथ 3309 करोड़ का फ्री कैश फ्लो है। कंपनी का डिविडेंड यील्ड 5.72% है, जो कि बहुत ही अच्छा माना जाता है। कंपनी ने पिछले पाँच सालों में माइनस ज़ीरो पॉइंट फोर टू परसेंट का रिटर्न्स दिया है, वहीं एक साल में 16.7% का रिटर्न्स दिया है। कंपनी में प्रोमोटर की होल्डिंग 51.8% है। तो दोस्तों ये थे चार ब्लू चिप शेयर जो कि मोस्ट अंडरवैल्यूड हैं और इस पे मैं अपना ओपिनियन दूं तो एज ए इन्वेस्टर आपको अपने पोर्टफोलियो में ऐसे ब्लू चिप स्टॉक होने चाहिए जो आपके पोर्टफोलियो को बैलेंस रखता है और इन स्टॉक्स को लेके आपका टारगेट लॉन्ग टर्म्स का होना चाहिए, क्योंकि हो सकता है कि शॉर्ट टर्म्स में आपको रिटर्न्स ना मिले पर लॉन्ग टर्म्स में डेफिनेटली आपको अच्छा खासा रिटर्न्स देखने को मिलेगा। और दोस्तों यहाँ पे मैं डिस्क्लेमर भी देना चाहूँगा कि यह वीडियो सिर्फ एजुकेशनल पर्पज से बनाई गई है, क्योंकि आप भी इन स्टॉक्स को खुद से डीप एनालिसिस करें और आपके एनालिसिस के अनुसार अच्छा लगे तो तभी आप निवेश करें। ब्लाइंडली किसी भी शेयर में निवेश ना करें। और आपके पोर्टफोलियो में पहले से ही इनमें से कोई स्टॉक्स है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा।
तो आज की इस वीडियो में इतना ही। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो। आपका किसी तरह का सुझाव हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। एंड आप इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं ताकि इस तरह के कंटेंट आपसे मिस ना हो। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।